Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ आँखों की पलकों की Guheri ठीक करने का रामबाण इलाज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि डेफिनेटली आपकी आँखों की Guheri को ख़त्म कर देगा, जड़ से ख़त्म कर देगा। इसकी हंड्रेड परसेंट की गारंटी है। और ये वीडियो उनके लिए भी है जिनकी Guheri तो ठीक हो गई है लेकिन गिल्टी नुमा वो आँखों में रह गई है, उनके लिए भी ये वीडियो है, उनके लिए भी मैं ट्रिक बताऊंगी। और ये स्पेशली उन लोगों के लिए भी वीडियो है जिनकी Guheri ठीक तो हो जाती है, फिर हो जाती है, बार बार Guheri की समस्या उन्हें झेलनी पड़ रही है। तो इसे ठीक करने का रामबाण इलाज मैं बताने वाली हूँ, तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आपको Guheri होने के बाद करना क्या है। आपको दवा नहीं खाना है। अक्सर आंखों में बहुत ज़्यादा पेन और दर्द होने लगता है, इसलिए हम लोग दवा खा लेते हैं आंखों की Guheri को ठीक करने के लिए। आपको दवा बिल्कुल भी नहीं खाना है, क्योंकि दवा खाने के वजह से दर्द तो ठीक हो जाएगा लेकिन Guheri आपकी आंखों में रह जाएगी और वो ठीक नहीं होगी। दर्द तो नहीं करेगी लेकिन वो रह जाएगी, तो इसलिए आपको दवा नहीं खाना है। तो चलिए अब इसका कारण जान लेते हैं, इसके होने के कारण क्या हैं। पहला कारण है इसका पर्याप्त नींद नहीं लेना। आपको पर्याप्त नींद नहीं लेने पर भी ये समस्या हो सकती है। आंखों की सफाई नहीं करना, पर्याप्त सफाई नहीं होने के कारण भी हो सकती है। उसके बाद बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फिर स्ट्रेस या टेंशन लेने के कारण भी ये समस्या आपको झेलनी पड़ सकती है। तो चलिए इसका इलाज जान लेते हैं। इसे ठीक करने के लिए सबसे पहला आपको चीज़ चाहिए होगा वो है बेर का पत्ता। जी हाँ, जो हम लोग बेर खाते हैं उसके पत्ते चाहिए होंगे, जो कि महादेव को चढ़ते हैं वो वाले बेर के पत्ते, जो कि आपके घर के अगल बगल में मिल सकता है, या फिर आपको अगर नहीं मिल रहा है तो आप किसी नर्सरी यानी कि प्लांटर शॉप पे जा सकते हो, वहाँ से आप ला सकते हो इसे। तो मैंने जितना लिया है इतना पर्याप्त होगा, इतना ही आपको चाहिए। अब आपको इन पत्तियों में से तीन पत्तियाँ तोड़ लेनी है। देखिए मैंने इसे ऐसे तोड़नी है जिससे कि पत्तियाँ फटे नहीं, एकदम सीधी पत्तियाँ टूटें और पत्तियों को कोई नुकसान ना पहुँचे, क्योंकि पत्तियाँ इसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तीन पत्तियाँ लेने के बाद आपको इन पत्तियों के साथ करना ये है कि इन पत्तियों को आपको एकदम अपनी Guheri पे टच कराना है। मान लीजिए कि ये मेरे हाथ पे, ये मेरा आँख है और यहाँ पे नीचे या फिर ऊपर साइड में आपको आँखों की Guheri हुई है, तो इसके लिए आपको पत्ता, एक पत्ता पहले लीजिए, उसके बाद आपको पत्ते का ये वाला पार्ट जो कि डाली वाला पार्ट है, इसको आपको आंखों की Guheri पे टच कराना है एक बार, और उसके बाद आपको पत्ता लेकर के दो बार ऐसे ऐसे करना है, यानी कि कुल मिला के तीन बार आपको ये करना है।
और फिर आपको पत्ता लेना है, फिर आपको वही वाला पार्ट सबसे पहले टच कराना है। तो चलिए कर लेते हैं। एक मैंने टच कराया और उसके बाद पत्ती से आपको ऐसे ऐसे तीन बार आपको ये काम करके फिर पत्ती को साइड में रख देना है। फिर आपको लेना है पत्ती, तीसरी वाली पत्ती के साथ भी वही करना है। तीन बार आपको इसको टच कराना है और उसके बाद रख लेना है पत्ती को। अब इन पत्तियों को आप तीनों को कर लिए आँखों की Guheri पे इस्तेमाल। उसके बाद आपको करना ये है कि आपको एक डंडी चाहिए होगी जो कि आपको इसी पत्ते की डाली की लेनी है। मेरे पास एक्स्ट्रा थी इसलिए मैंने इसी की डाली की एक्स्ट्रा वाली डाली ले ली है। और इस वाले सीख को आपको इस्तेमाल करना है, बेर का ही डाली होना चाहिए जो कि पत्ते की सीख है। और उसके बाद आपको पत्तियों को अच्छे से सरिया लेना है, सजा लेना है और उसके बाद पीछे साइड से इसमें छेद कर देना है बीचों बीच। अब इन पत्तियों को आपको दरवाजे के फ्रेम के साइड में खोस देना है। आप अपने घर के किसी भी दरवाजे के कोने में खोस सकते हैं इसको। आप जैसे जैसे ये पत्ती सूखेगी वैसे वैसे आपकी Guheri ख़त्म हो जाएगी, जड़ से ख़त्म हो जाएगी और फिर कभी भी नहीं होगी। तो ये मेरा पहला टिप था और इसे करने के बाद आपकी Guheri ख़त्म हो जाएगी। अब सेकेंड टिप जान लेते हैं और सेकेंड टिप उन लोगों के लिए है जो कि दवा खा चुके हैं और दवा खाने के बाद दर्द ठीक हो गया लेकिन Guheri की गिल्टी रह गई है और वो ठीक नहीं हो रही है और डॉक्टर उसका ऑपरेशन करने के लिए बोल रहे हैं। ऑपरेशन से हम लोग बहुत ज़्यादा डरते हैं और आँखों की बात है भाई, क्यों ना डरें। तो इसलिए आपको ये सेकेंड वाला ट्रिक करना है और इससे ये जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो आपको इसके लिए सिंपली एक कपड़ा चाहिए होगा जो कि काले रंग का होना चाहिए और इस कपड़े के ऊपर जो सेकंड चीज़ चाहिए होगी वो है गोल की गोल मिर्च, ब्लैक पेपर जो भी कहा जाता होगा आपके यहाँ, उसके हिसाब से आपको इसे ले लेना है। और इसके दाने जो चाहिए होंगे वो हैं ग्यारह दाने आपको इस गोलकी के चाहिए जो कि आपको इन कपड़ों के ऊपर रखना है। सिंपली आपको ये दोनों चीज़ें घर पे आसानी से मिल जाएंगी। पहले वाले टिप की पत्तियां यानी कि बेर की पत्तियां भी आपको घर पे आसानी से मिल जाएंगी। अब इन गोल की यानी कि गोल मिर्च को इन कपड़ों में रखने के बाद आपको इसकी गांठ बना लेनी है जो कि ऐसे करनी है आपको, और गोल की बीच में रहनी चाहिए और गांठ बना ली। और अब इस गांठ के साथ आपको करना ये है, इसे अच्छे से बांध लीजिए। उसके बाद मान लीजिए कि ये मेरे आँख है और यहाँ पे मुझे ऊपर या नीचे दोनों साइड में से कहीं भी जहाँ पे भी Guheri की गिल्टी रह गई है उस पे हमें इसे तीन बार टच कराना है। एक, चलिए फिर से कर लेते, दो, तीन। अब इसे आपको नदी, तालाब, पोखरी या फिर घर के आसपास अगर कुआं हो तो उसमें आपको इस गांठ को प्रवाहित कर देना है।
अब इसकी सबसे मेन बात यह है कि इसको जल में ही प्रवाहित करना है। तो इसके लिए आप नदी, कुआँ, पोखरी, तालाब कहीं भी आप इसे प्रवाहित कर सकते हैं जहाँ पे जल हो। अब ये प्रवाहित करने के बाद आपकी जो आंखों की Guheri की गिल्टी रह गई है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो ये दोनों ही ट्रिक आपके लिए हंड्रेड परसेंट वर्क करेंगे। ये मेरे खुद के आजमाए हुए रामबाण इलाज हैं और ये बहुत ही सिंपल हैं। इन पत्तों को आपको खोस देना है, दूसरे को जल में प्रवाहित कर देना है। तो ये दोनों ही टिप आप घर पे आसानी से कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से आपकी Guheri ख़त्म हो जाएगी, जड़ से ख़त्म हो जाएगी और फिर कभी भी नहीं होगी। तो ये दोनों ही टिप आप ट्राई करिएगा, हंड्रेड परसेंट आपकी आंखों की Guheri ठीक हो जाएगी। ये मेरे खुद के आजमाए हुए रामबाण इलाज हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपकी Guheri की समस्या को जड़ से ख़त्म होने का उपाय बताया है। अब आपको करना ये है, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को Subscribe कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। और इस इलाज को ज़रूर आप इस्तेमाल करिएगा, रामबाण इलाज है।